तो नमस्ते और वेलकम बैक तो माई चैनल वियर्स और आज मैं आप लोगों के लिए कोई रिव्यू वीडियो नहीं लेकर आया हूँ यह जस्ट एक इन्फॉर्मेशनल वीडियो पर आप लोगों ने बहुत जादा सपोर्ट दिखाया था उसके लिए थांक यू सो मच और ब यह value for money होगी यह आपकी ज़रुरत हो कि हिसाब से यह गारी क्या सही रहेगी वह आप खुद जज़ कर सकते हो तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं पहले पॉजिटिव पॉइंट से पहले जो तीन पॉजिटिव पॉइंट है वह मैं आपको बता देता हूं कि क्या है इस बहुत अच्छे से ग्राफिक्स का भी यूज किया गया है उस वाइस काफी जाधा स्पोर्टी स्कूटर लगती इस सेग्मेंट पाप किसी भी स्कूटर का देखोगे तो आपको बिल्कुल भी ऐसा प्रेजन्स या लुक का सकतो नहीं मिलता है रोट पाप चलोगे तो बनाया गया तो लुक्स के मामले में तो फाइब अब अगर बात करें इसके दूसरे पॉजिटिव पॉइंट की तो यह है इसकी जान और जबरदस्ट इंजन बनाया गया टीवी एसके थूटू और मुझे लगता अभी तक किसी भी स्कूटर में इस टाइप का इंजन बिल अभी तक कहीं से भी नहीं आया था और टीवी एस नहीं यह दिया तो भाई जबरदस्ट है आप बिल्कुल भी ले सकते हो तो इंजन के मामले में तो बिल्कुल भी एट्स आफ है टीवी एस अंटॉक 125 प्रेस एडिशन और लास्ट थर्ड पॉजिटिव पॉइंट की बात करें तो वह भाई इसकी शॉक एब्जॉर्बर्स और प्रेक शॉक एब्जॉर्बर्स आप देख सकते हो काफी हेवी है काफी स्टर्डी है और आगे पीछे तोनों काफी अच्छ से मुझे जवर्तस शॉक एब्जॉर्बर्स एंटॉक टीवी एस का ही लगा है क्योंकि मैं खुद भी खराब रास्तों में चला कि इस गाड़ी को देख चुका हूँ बहुत ही अच्छे से बहुत ही कमफर्टेबिलिटी से गाड़ी निकल जाती है कहीं भी कोई ऐसा इसा बहुता है डेली आप रैट करोगा अगर खराब रास्तों में तो भी अच्छी होगी और अगर ब्रेक पर्फ़ोमेंस की बात में बताऊं तो नक्स लेवल है, काफी स्टेबल ब्रेकिंग है आगे आप definis परुप पैटल डिस्क दिया गया है तो निसा यसिए अपर म्हीं प्राइक को अच्छे से तीन त्वित भागता बोडा में। तो मैलेज नहीं देने की वजब भी है मैंने पहले भी आप लोगों को वीडियो में बताया था कि ये 3-valve एंजने जनरली स्कूटर्स 2-valve एंजने होते हैं 2-valve में आपको मैलेज अची मिलती है फ्यूल एकनॉमी अची मिलती है बट ये 3-valve एंजने परफॉर्मेंस ओरियंटेड एंजने काफी हाई पिकप है इसका काफी हाई एकसलरेशन है तो आपको मैलेज बिलकुल भी ये नहीं देगी मुझे भी नहीं देगी ये मैं एकस्पेक्ट कर रहा हूँ मैलेज ठीक है बह दम ले सकते हो 100% रिकमेंडेड है ये गारी बट अगर आप माइलेज की वज़े से ले रहे हो तो भाई आप याद रखना कहीं न कहीं गलत साबित हो सकते हो ये गारी लेने मिलते हैं नीचे मडगार्ट्स देखोगे वो भी आपको फाइबर में मिलते हैं तो जहां आप फाइबर या प्लास्टिक बॉड़ी की बात आती है वहाँ पर बिल्ड क्वालिटी क्या ही एकस्पेक्ट करोगे मैं बिल्कुल खुद भी अनसाटिसफाइड हूँ इस चीज और अब बात करते हैं थर्ड और लास्ट मेजर ड्रॉबग की तो वह है इसकी इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने में काफी जादा इंफॉर्मेटिव है बहुत जादा अट्रैक्टिव है काफी स्पोर्टी लगती है और आगे अब देख सकते हो कंपनी ने एक स्टिकर लगाया था स्मार्ट एक्सकने मतलब की ब्लूटूथ कनेक्टिविटी है इस गाड़ी में तो वह जो ब्लूटूथ कनेक्टिविटी है वह बिल्कुल भी स्टेबल नहीं मैं खुद भी यूस करके देख चुका हूँ बहुत ही फ्रीक्मेंट्ली डिसकनेक्ट होते रहती ह है और इसी यह कोसे बहुत हैं कि जो मॉबाइल एक एशक पॉइश का उसके अंदर जितने वी फीचर से वह उतने मतलब की यूसफूल है किसी काम के मुझे नहीं लगे और मैं कनेक्ट भी करता हूं क्यूंकि मुझे उतने यूसफूल वह फीचर्स लगे नहीं तो और कर लिए हैं और अब आ जाते हैं कुछ क्वेस्टेंस के उपर जो लास्ट मैंने रिव्यू वाली वीडियो डाली थी टीवीए संटॉट की उस पर बहुत भाई उने क्वेस्टेंस पूछे थे तो भाई उसका भी एंसर आज हम यहां देंगे और पहला जो क्वेस्टेंस था एक भाई ने पूछा था कि उनकी 30 km पर डे की रणिंग है तो वैसे सिच्वेशन में क्या उनको टीवीए संटॉर की और जाना चाहिए या फिर होंडा एक्टिवा लेनी चाहिए तो देखिए मेरा जवाब यही है कि अगर आपकी 30 km पर डे की रणिंग है तब तो आप भा बहुत अच्छा है fun to ride है बहुत ही अच्छे से handle कर लेती है सारे situation को यह गारी बट एक्टिवा में क्या है कि आपको mileage अच्छा मिलेगा और आपको mileage चाहिए ही चाहिए तो इसलिए भाई मैं तो यही कहूँगा कि आप blindly Honda Activa के और जा सकतो बाकि performance में इस गारी में भी कहीं क गाड़ी चली वी है दो साल की गाड़ी लेकिन फिर भी आप देख सकते हो 2900 कुछ किलोमेटर 3000 आप कह सकतो तो इसलिए मेरी रनिंग बहुत कम हुई और तो इसलिए माइलेज भी मुझे अभी कम दे रही है बट फिर भी मैं जानता हूँ कि अगर मैं 10,000 किलोमेटर भी क्र अगर पर्फॉर्मेंस वाइज अगर चाते हो तो भाई आप एकदम प्लाइंटली एंटर्क ले सकते हो पर्फॉर्मेंस में आपको बहुत सॉलिड मिलेगी बहुत जबरदस मिलेगी और बहुत ही फॉन टू राइट गारी है मैं आपको पहले भी बता चुका बट अगर मा अगर पर्फॉर्मेंस आप चाते हो तो टीवेस अंटर्क ले सकते हो कोई इशू नहीं है और अपने एक सब्सक्राइबर ने कमेंट किया था एंटर्क नोट गुड तो देखो भाई ऐसा बिल्कुल भी नहीं है बहुत ही पर्फॉर्मेंस ओर्येंटेट गारी है बहुत ही एक चीज माइलेज को लेके हम यह नहीं कह सकते हैं कि बहुत ही खराब गारी है ऐसा बिल्कुल भी नहीं है माइलेज को अगर आप साइड रटा दो तो सब चीज इस गारी की बहुत टॉप क्लास है और मैंने आपको पहले भी बता है कि इस सेग्मेंट में जनरली किसी भी स बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहुत ही स्कूटर है आप लेना चाहों बिल्कुल ले सकते हैं थोड़ी सी माइलेज आपको निराश कर सकती है बट वो कोई ऐसी मेजर इशू नहीं है आई होब कि टीवी ए सेंट और के लिए जितनी भी डाउट्स थे वह मैंने सारे क्लियर क तक नहीं देखा तो नीचे मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक देदूँगा आप लोग जाके चेक आउट कर लेना और वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक कीजेगा शेर कीजेगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़र कीजेगा थैंक यू पीपल पर करे चैंश फूली वाचिं इस वीडियो